रहा टाइम्स की नूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बोल आइकोन दबाना ना बोलें मुंबई लोकल ट्रेड में सफर करने वाले आम मुंबई करो के लिए एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है अब मुंबई लोकल ट्रेड में सफर करने के लिए मन्थली पास रखना जरूरी नहीं है अब टिकट लेकर सफर करने की छूट मिल गई है लेकिन वैक्सिनेशन की सर्त भी लागू है यानि की टिकट उन्हीं को मिलेगा जिनका वैक्सिनेशन कम्पलीट होगा कुरोना रोधी वैक्सिनेशन के 15 दिनों के बाद कोई भी विवेक्ट टिकट लेकर मुंबई लोकल ट्रेड में सफर कर सकता है यह एक बहुत बड़ी राहत की बात है अब तक किसी को हपते में एक या दो बार अगर मुंबई जाना होता था तो उसे मंथली पास बनवाना पड़ता था यानि की एक दिन के लिए पूरे महीने के किराए भरने पड़ते थे अब ये सर्त लागू नहीं होगी इससे पहले राजी सरकार ने वेक्षिनेशन पूरा होने के बाद मंथली पास लेकर यात्रा की अनुमती दी थी इससे लोगों में काफी नाराजगी देखी गई थी लोगों ने सवाल उठाना शुरू भी कर दिया था अगर महीने भर किसी को जाना नहीं है तो वो महीने भर का पास क्यों ले और महीने भर का किराया क्यों भरे अब वो नाराजगी दूर हो गई है और कोरोना काल से पहले की तरह ही टिकट लेकर यात्रा की अनुमती दी गई है इसका फाइदा लाखो यात्रियों को होगा